हेलो प्यारे बच्चों, सभी को राधे राधे। मैं Pawan Acharya, faculty of National Career Academy Udaipur से आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। जो बच्चे ट्वेल्थ क्लास की तैयारी कर रहे हैं और बोर्ड की जो तैयारी कर रहे हैं, जिसका पेपर Agriculture biology जो आपके बहुत नज़दीक हैं, उसके लिए मैं कुछ खास क्वेश्चंस जो मैंने प्रिपेयर कर रहे हैं आप लोगों के लिए, और उससे संबंधित और कुछ क्या क्या बन सकते हैं क्वेश्चन, वो भी आपके सामने मैं रखने वाला हूँ। तो ये जो क्लास है उसको बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से मैंने तैयार किया है, तो उसको आप ज़रूर देख के जाइएगा एग्जाम से पहले। और जो बच्चे बहुत अच्छे अच्छी तैयारी में हैं तो उन बच्चों के लिए तो ये रामबाण औषधि की तरह काम करेगा कि ये बहुत अच्छे तरीके से इसको आप सोल्व आउट करें, ठीक है। तो Agriculture biology के महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं, इससे संबंधित जो कुछ भी है मैं आपको बताने वाला हूँ। तो बहुत फास्ट तरीके से अपन इसको रिविजन में डाल रहे हैं क्लास को, और अपनी तैयारी को एक लास्ट रूप दें, कहाँ कमी रह गई है, कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रह गया है, नहीं रह गया है, तो सब अपन देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, मैं ज़्यादा टाइम अपना वेस्ट नहीं करूँगा आपका, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करते हैं, चैप्टर वाइज चैप्टर ले रहे हैं। फर्स्ट चैप्टर के अंदर जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और क्या आ सकते हैं वो भी आपको मैं बता दूं। चैप्टर नंबर वन, इस चैप्टर को बहुत अच्छे तरीके से आप याद करके जाइएगा। हाँ, थोड़ा सा कठिन है, मानते हैं अपन इस चैप्टर को, किंतु अगर किसी बच्चे ने तीन या चार बार अच्छे से इसको रिवाइज कर रखा होगा तो जाहिर सी बात है उस, उसके लिए ये आराम से बहुत अच्छा टॉपिक होने वाला है। इस क्वेश्चन, इस चैप्टर में मैं खास बात बता दूं बेटा कि ये लगभग आपके आठ से दस नंबर का चैप्टर कवर कर जाएगा। एक चैप्टर आपके आठ से दस नंबर का चैप्टर ये कवर कर जाएगा। तो इस चैप्टर को पढ़ना बहुत ही जरूरी पड़ जाता है। अगर मैं बात करूं छोटे क्वेश्चंस की, तो मैं छोटे क्वेश्चंस को लेकर चलता हूं। इस चैप्टर के जो लास्ट में जो बेटा इंस्टीट्यूट के नाम दे रखे हैं ना, लगभग दस पंद्रह नाम, दस या अठारह नाम दे रखे हैं, ठीक है, उन उस इंस्टीट्यूट को बहुत अच्छे तरीके से आप पढ़ के जाना, ठीक है। और स्पेशली जो राजस्थान के इंस्टीट्यूट हैं, जैसे कि काजरी जोधपुर हो गया, तबीजी अजमेर जिसमें मसाला इंस्टीट्यूट है, ठीक है, जो राजस्थान के इंस्टीट्यूट हैं है ना बेटा, उसको अच्छे तरीके से पढ़ के जाना, याद करके जाना, और बाकी इंस्टीट्यूट के नाम नाम और वो कहाँ पर स्थित है वो जरूर देख के जाना। एक नंबर में क्वेश्चन में ये आने की संभावना है। फिर अलग अलग परिभाषाएं, अलग अलग डेफिनेशंस हैं बेटा, जैसे कि बात करें अपन पादप उत्तक, पादप क्या नाम प्रजनन किसे कहते हैं, प्लांट ब्रीडिंग किसे कहते हैं, और इसके अंदर अलग अलग प्रकार मैंने आपको पढ़ाए थे। ग्रामीण क्या होता है, पादप पुनर्स्थापन, प्लांट इंट्रोडक्शन क्या होता है, डोमेस्टिकेशन क्या होता है, क्या बोलते हैं इसको अपन, संकरण क्या होता है, हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है। तो अदु अपने पास एग्जाम्पल के रूप में बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है। तो ये अपन बात कर रहे हैं। तो नंबर वन है प्राकृतिक और कृत्रिम वर्णों के अभिलक्षणों में अंतर बताना है। जो अपने पास नेचुरल और आर्टिफिशियल सिलेक्शन है उसमें क्या अंतर है। अगर मैं बात करूं पहले चैप्टर के अंदर, तो पहले चैप्टर के अंदर जितने भी अंतर है ना बेटा, जितने भी डिफरेंस है उसको देख के जाना। अंतर कौन कौन से, नंबर वन प्राकृतिक और कृत्रिम में अंतर पूछ लेगा आपको, प्राकृतिक और कृत्रिम में अंतर पूछ लेगा, वर्ण के अंतर नेचुरल एंड आर्टिफिशियल सिलेक्शन में। दूसरा है क्या बात अपने पास में शुद्ध वंशक्रम चयन, शुद्ध वंशक्रम चयन व समूह चयन में अंतर, मास सिलेक्शन और प्योर लाइन सिलेक्शन में अंतर पूछ लेगा आपसे। तीसरा है जितने भी ये पुनर्स्थापन के प्रकार हैं, अपने जीन पूल के प्रकार, ठीक है, प्रकार किसकी बात करेंगे अपन, जीन पूल, जो जीन कोष के प्रकार है, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी जो जीन जीन पूल है उसके प्रकारों को अच्छे से देख के जाना, ठीक है। फिर बात करते हैं अपन पादप प्रजनन के उद्देश्य, ये बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है आपके, वापस आने की पूरी संभावना, ये आपकी पहले पेज पे दे रखे हैं इसके उद्देश्य कि क्या क्या उद्देश्य हैं और उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना। अगर मान लो बड़े क्वेश्चन में आ जाता है ये, तो पहले आप इसके उद्देश्य लिखोगे और उसके बाद उनके बारे में वर्णन करोगे। पादप पुनर्स्थापन की प्रक्रिया, प्रोसेस ऑफ प्लांट इंट्रोडक्शन की बात करें, जिसके अंदर आपको बता रखा है अर्जन करना, प्रोक्योरमेंट करना, अर्जन के बाद संग्रह, क्वारंटाइन करना, सूचीबद्ध कैटलॉगिंग करना, ठीक है बेटा, ये प्रोसेस अपन बात करेंगे। शुद्ध वंशक्रम और समूह चयन में तुलना कीजिए, अभी मैंने बताया था इसको आपको कि भैया दोनों में अंतर, अंतर वाले क्वेश्चन अच्छे से देख के जाना बेटा, ठीक है। नेक्स्ट बात करें संकरण किसे कहते हैं और उसके उद्देश्य और योजना क्या है। संकरण कि भैया दो भिन्न गुण वाले पौधों के मध्य क्रॉस करवा के नए पौधे प्राप्त करना संकरण हाइब्रिडेशन कहलाता है। इसके क्या उद्देश्य हैं, संकर बीज प्राप्त करना है ना, और आनुवंशिक विविधता पैदा करना, ये इसके उद्देश्य होते हैं, ठीक है। और उसकी योजना कैसे बनाते हैं, योजना मैंने आपको बता रखा है, चरण जिसके अंदर जनकों का चयन करना है ना, सिलेक्शन ऑफ पेरेंट करना, उसके बाद उसका मूल्यांकन करना, जनकों का विपुंसन करना, थैले लगाना, बैगिंग करना, पूरा प्रोसेस आपको मैंने बता रखा है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा संकरण की जो और प्रक्रियाएं हैं उसको भी आप पढ़ के जाना बेटा, है ना, जैसे कि वंशावली पेडिग्री सिलेक्शन पढ़ के जाना। दूसरा है बैक क्रॉस मेथड, जिसको अपन आ, क्या बोलते हैं, प्रतिभ संकरण बोलते हैं, उसको पढ़ के जाना, ठीक है। ये बैक क्रॉस विधि और प्रतिविधि और तीसरी है बल्क, यानी कि बल्क मेथड पढ़ के जाना। इसका तीनों मेथड जो है आप अच्छे से पढ़ के जाइएगा। तो ये पहले चैप्टर की बात करी जिसके अंदर आप इंस्टीट्यूट से लेकर, वैसे जो बच्चा पढ़ाई कर रहा है उसको इस क्लास की कोई जरूरत भी नहीं होनी चाहिए वैसे, क्योंकि सब कुछ उसने साल भर पढ़ा हुआ है, तो उसको एक तरह से बस एक आंखों से निकालना है। बट हाँ, जो बच्चा थोड़ा सा एवरेज है, जिसको जरूरत पड़ रही है, तो वो क्वेश्चन इनको देख सकते हैं आप, एक क्वेश्चन तो एटलीस्ट आप करके जाइएगा ही जाएगा। फिर बात करते हैं अपन चैप्टर नंबर छः की, चैप्टर नंबर दो जो कि छः नंबर का चैप्टर है ये, छः से लेकर आठ नंबर का चैप्टर है ये, ठीक है बेटा। इसमें सबसे नंबर वन क्वेश्चन है। वैसे छोटे क्वेश्चन की बात करूँ तो इसके अंदर भी वही डेफिनेशन आती है बेटा, साइब्रिड किसे कहते हैं, पुसा जय किसान जो सोमाक्लोनल वेरिएशन, सोमाक्लोनल विविधता से कौन कौन सी वेराइटी बनाई गई है उसके बारे में क्वेश्चन आ सकता है। पुसा जय किसान के बारे में मैंने बताया दिया, स्कारलेट के बारे में बता दिया, जेरेनियम के बारे में, सिग्मा वेराइटी है ना, साइब्रिड किसे कहते हैं, अपने पास में आनुवंशिक अभियांत्रिकी जेनेटिक इंजीनियरिंग किसे कहते हैं, पादप जैव प्रौद्योगिकी किसे कहते हैं, रिंग कॉम्पोनेंट डीएनए पुनर्योगज डीएनए किसे कहते हैं, शॉटगन विधि के अंदर कौन सा शॉटगन में अपन शॉटगन विधि के अंदर जो डीएनए होता है उसको किससे लेपित करते हैं, ठीक है, सोने के कणों से या टंगस्टन के कणों से लेपित करते हैं। तो बहुत सारे क्वेश्चन जो बन रहे हैं अपने पास में, छोटे छोटे क्वेश्चन, उन्हीं में से आपको देखने हैं। अच्छा, एक बात ये कि आपके चैप्टर के हर चैप्टर के चौदह चैप्टर हैं अपने पास में, उस हर चैप्टर के पीछे के जो एमसीक्यू क्वेश्चन है वो जरूर देख के जाना। एमसीक्यू क्वेश्चन और ए वन लाइनर वाले क्वेश्चन जरूर देख के जाना। आपके जो स्टार्टिंग अभी जो पेपर आ रहे हैं उस पेपर में पेपर में आपके हंड्रेड एंड वन परसेंट क्वेश्चन उन्हीं में से बनने की संभावना रहेगी, ठीक है बेटा। तो इनको क्वेश्चन को अच्छे से देख के जाना। एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस के द्वारा जीन स्थानांतरण की क्रिया को समझाइए। आपको पता है कि जीन स्थानांतरण दो प्रकार से होता है, दो प्रकार से अपन जीन को स्थानांतरण करवा सकते हैं। एक तो जिसमें वाह की जरूरत नहीं पड़ती है और एक में जिसमें वाह की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो पहला है वाहक रहित विधियां। वाहक रहित विधियों के अंदर कौन कौन सी विधि आती है? इलेक्ट्रोपोरेशन विधि, शॉटगन विधि, ठीक है, माइक्रो इंजेक्शन विधि, लाइपोफेक्शन विधि। इन विधियों को एक बार देखे जाना। और जिसके अंदर वाहक की जरूरत पड़ती है, जिसमें एक एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस टीआई जिसको अपन कहेंगे, टीआई प्लाज्मिड, टीआई प्लाज्मिड, इसके अंदर टीआई प्लाज्मिड की संरचना कैसे बनेगी, इस टीआई प्लाज्मिड में कहाँ पर अपने को वांछित जीन जोड़ना है, ठीक है बेटा, ये इस प्रकार से। ट्रांसजेनिक पादप किसे कहते हैं, ठीक है। एक है वाहक पीबीआर 322 का, इसको इस चित्र को, एक तो इस चित्र को और एक टीआई प्लाज्मिड के चित्र को अच्छे से देखे जाना। एक आपका जेल इलेक्ट्रोफोरोसिस विधि का डायग्राम देखे जाना, जेल इलेक्ट्रोफोरोसिस और एक माइक्रो इंजेक्शन, ठीक है। जितनी भी विधियां हैं उनके डायग्राम जरूर देख के जाना बेटा, डायग्राम में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। विभिन्न प्रकार के संवर्धन की क्रियाविधि आपको अलग अलग प्रकार के संवर्धन बताए थे। भ्रूण संवर्धन याद करो, कोशिका संवर्धन, ऊतक संवर्धन, tissue culture, tissue culture, cell culture, embryo culture, जो विभिन्न प्रकार के प्रोसेस है उनको अच्छे से देख के जाना है आपको। नेक्स्ट, आनुवंशिक अभियांत्रिकी चरण, चार चरण बताए थे मैंने आपको। नंबर वन, उस वांछित जीन को कट करना, दूसरा प्लाज्मिड की तैयारी करना, प्रिपरेशन ऑफ प्लाज्मिड, तीसरा उसको दोनों को जोड़कर नया डीएनए बनाना, और चौथा उसका क्या करना, रेप्लिकेशन करना। ये अपन आनुवंशिक अभियांत्रिकी चरणों में पढ़ते हैं। नेक्स्ट है सी चैप्टर नंबर तीन की बात करें। चैप्टर नंबर तीन में क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं? नंबर वन, कीट की सामान्य संरचना के बारे में पूछ सकता है वो कि भैया कीट की सामान्य संरचना कैसी होती है, ये ऑर्थोपोडा संख्या होते हैं, इसका शरीर तीन भागों में बटा होता है, ठीक है। तीन भाग कौन कौन से होते हैं, उसका सिर, वक्ष और उदर, ठीक है। और सिर के अंदर क्या क्या होता है जो भी आपको मैंने बता रखा है, तो इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं। दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट कि यहाँ पर चैप्टर तीन में आपको अलग अलग प्रकार के वर्गीकरण तैयार रखे हैं। कीटों के साइंटिफिक नेम आपको याद होना चाहिए। हर किसी भी कीट का साइंटिफिक नेम पूछ सकता है, दीमक का पूछ लिया, खपरा बीटल का पूछ लिया, चने का फल तक पूछ लिया, किसी भी कीट का आपको साइंटिफिक नेम पूछ सकता है, और हो सकता है उसकी ऑर्डर पूछ ले, फैमिली पूछ ले, ठीक है। तो ये भी आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। कातरा कीट की बात करें, स्पेशली यहाँ पर कातरा, सफेद रट, देखिए ये मुख्य कीट होते हैं। बड़े क्वेश्चन में या तीन नंबर के क्वेश्चन में इस चैप्टर में से क्वेश्चन बनना वाजिब है, बन सकता है क्वेश्चन, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। कातरा के बारे में, सफेद लट के बारे में, ये पूछ सकता है, इसका साइंटिफिक नेम क्या है, इसकी पहचान क्या है, इसके कैसे इसको पहचानोगे आप, इसका नर कैसे दिखता है, मादा कैसे दिखती है, इसका लाइफ साइकिल कैसे जिंदा रह रहा है, ये इसका प्रबंधन कैसे करेंगे, महत्व महत्व का मतलब ये है कि वो कैसे नुकसान पहुंचा रहा है, इसके बारे में अपने को बात करनी है, ठीक है। और टीडी का परावस्था सिद्धांत आपको याद ही है, जो दो प्रकार के होता है ये सिद्धांत मैंने बताया था आपको क्लास के अंदर कि भैया एक एक सिद्धांत यूरो यूरो नाम के साइंटिस्ट ने इसको दिया था, और जो रेगिस्तान टीडी है उसके लिए सिद्धांत दिया गया था, इसको थोड़ा सा आप अच्छे से पढ़ के जाएगा। फिर बात करते हैं, अच्छा ये जो चैप्टर था चैप्टर नंबर तीन, इसमें से छोटे क्वेश्चन में साइंटिफिक नेम से आएगा, किसी न किसी कीट का प्रबंधन मैनेजमेंट पूछेगा, ठीक है। तो मैनेजमेंट में याद रखना बेटा, जब भी प्रबंधन आ जाए तो आपको बेसिक, अगर आपको अच्छा से याद आ रहा है तो तो लिख के आओ, नहीं याद आ रहा है तो बेसिक बेसिक पॉइंट जरूर लिख के आना। जैसे जैसे क्या भैया उस खेत को खरपतवार से रहित करना, जो भी खरपतवार होते हैं फसल के अवशेष होते हैं उसको जला देना, उसको आग लगा देना, ठीक है, गहरी जुताई करना, डीप समर प्लोइंग करना, ठीक है, बीजों को कीटनाशियों से कीटनाशियों से उपचारित करना, ये सब कुछ बेसिक पॉइंट है जिसके द्वारा अपन पहचान सकते हैं। आगे बात करें अपन चैप्टर नंबर चार, समाकलित कीट प्रबंधन, कीटों का नियंत्रण, आईपीएम, जिसके अंदर अपन स्पेशली पढ़ते हैं। तो नंबर वन है पीड़कनाशियों का वर्गीकरण। जितने भी पेस्टिसाइड्स हैं, पेस्टिसाइड का वर्गीकरण करना है, जिसमें आपके कीटनाशी, कृंतकनाशी, बरूथीनाशी, बैक्टीरिसाइड, कवकनाशी, ये सब आते हैं। और स्पेशली इसके अंदर तीन मुख्य रूप से पढ़ते हैं अपन, कीटनाशी, कृंतकनाशी और बरूथीनाशी, ठीक है। कीटनाशी के अंदर आपको अलग अलग प्रकार के कीटनाशियों के बारे में बता रखा है, उसका वर्गीकरण कार्बनिक कीटनाशी, अकार्बनिक कीटनाशी, और जिसके अंदर कार्बनिक कीटनाशी है उसको पढ़ के जाना बेटा, ठीक है। और इसमें भी धूमक आएगा, एक धूमक को पढ़ के जाना इसके अंदर, धूमक को स्पेशली पढ़ के जाना, फ्यूमिगेंट्स इसको अपन कहते हैं। कृंतकनाशी अंग्रेजी में कहते हैं रोडेंटिसाइड, पढ़ के जाना बेटा इसको, जो चूहों को मारने के लिए काम आता है रोडेंटिसाइड्स कहलाते हैं। बरूथीनाशी जिसको अपन मीटिसाइड्स कहते हैं, एक्रिसाइड्स कहते हैं, इसको पढ़ के जाना, इसके एग्जाम्पल को पढ़ के जाना। कीटों के नियंत्रण विधि, महत्वपूर्ण बिंदु को समझाइए कि भैया जो कर्षण नियंत्रण है, कर्षण जिसको अपन कल्चरल कंट्रोल कहते हैं, कीटों के कल्चरल कंट्रोल को समझाना है यहाँ पर, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर समझाना है। और वैसे तो आप सभी इसको देखे जाओगे, जितने भी कल्चर मेथड्स हैं, कल्चरल हो गया सस्य नियंत्रण, मैकेनिकल यांत्रिक नियंत्रण हो गया, भौतिक नियंत्रण, एक बार जरूर सबको देखे जाना। फिर भी लास्ट में अब इसको तवज्जो देंगे अपन कर्षण को।
नेपसेक स्प्रेयर के बारे में विस्तार से समझाना है। जो नेपसेक स्प्रेयर आपने पढ़ा है, देखा है, उसका डायग्राम जरूर बने, बना के लेके जाना, ठीक है। वहाँ बना लेके क्या जाना मतलब बनाना, ऐसा नहीं कि सर ने कहा लेके जाना मतलब कारतूस लेके जा रहे हो वहाँ पे, ठीक है, ऐसा मत करना। वहाँ पर जरूर इसको बनाना है नेपसेक स्प्रेयर का डायग्राम। डायग्राम में कोई कंजूसी नहीं करें, आई रिपीट, डायग्राम में कोई कंजूसी नहीं करें। अगर किसी क्वेश्चन के अंदर डायग्राम नहीं पूछा हुआ है, है ना, तो भी आप अपने तरीके से इसको आप बनाएं, अपने पेपर को जितना अट्रैक्टिव बना सकते हो उसको बनाओ, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर नंबर खींच सकते हो, आसानी से खींच सकते हो, क्योंकि आपको इसलिए बता रहा हूँ मैं, क्योंकि जो Agriculture biology है बेटा, इसकी कॉपियाँ जो चेक करते हैं वो नॉर्मल जो बायो वाले टीचर होते हैं वो चेक करते हैं, और उनको इस सब्जेक्ट का थोड़ा नॉलेज कम रहता है क्योंकि वो उनके टच में नहीं है सब्जेक्ट, तो इस वजह से अपन आसानी से नंबर खींच सकते हैं, ठीक है। डायग्राम बना के कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स अच्छे से ऐड करके जितना कॉपी को आप फेयर करोगे उतना अच्छा आपको रहता है, ठीक है। तो ये अपन यहाँ पर देख पा रहे हैं। फिर आता है नेपसेक स्प्रेयर के बारे में, और दो, एक तो हैंड रोटेड डस्टर, एक नेपसेक स्प्रेयर, तो दोनों में नेपसेक स्प्रेयर को ज़्यादा तवज्जो देना, फिर भी हैंड रोटेड डस्टर को भी अच्छे से पढ़ के जाना है। आगे बात करें अपन समाकलित कीट प्रबंधन को समझाना है, आईपीएम को कैसे अपन डिफाइन करेंगे, आईपीएम के अंदर कैसे उसकी विधि आती है उसको अपन समझेंगे। कृंतकनाशी मैंने अभी बताया दिया था, रोडेंटिसाइड क्या होता है उसके बारे में बताया था आपको मैंने। छोटा क्वेश्चन इस चैप्टर में बनने की संभावना कम है, छोटे छोटे क्वेश्चन कम बनने की संभावना है, फिर भी आईपीएम का पूरा नाम पूछ सकता है, आईपीएम का कॉन्सेप्ट किसने दिया था वो पूछ सकता है, ठीक है बेटा, ये थोड़ा सा ध्यान रखना। फिर बात करते हैं चैप्टर नंबर पाँच, इंपॉर्टेंट चैप्टर फिर से, इसमें बहुत बड़ा चैप्टर है ये, कुछ क्वेश्चन पर छाट सकते हैं यहाँ पर। पहले मैं बात करता हूँ छोटे क्वेश्चन के बारे में। तो छोटे क्वेश्चन में देखना जितनी भी शब्दावली है, जितनी भी टर्मिनोलॉजी है वो अच्छे से पढ़ के जाना। स्टार्टिंग के टर्मिनोलॉजी है उसकी हिस्ट्री के बारे में पढ़ के जाना, बंगाल का काल कब आया, आयरलैंड का काल कब आया, ठीक है, तो ये सब कुछ पढ़ के जाना है। फिर बात करते हैं अपन यहाँ पर डायग्राम के बारे में। यहाँ पर बेटा एक तो कवक इंपॉर्टेंट है, जीवाणु इंपॉर्टेंट है, तो इसके बारे में आप जरूर कवक और जीवाणु की जो संरचना है, जो डायग्राम है उसको पढ़ के जाना है, उसको अच्छे से याद करके जाना है, लिखना है वहाँ पर उसके बारे में, ठीक है। ग्राम, ग्राम ग्राही, ग्राम पॉजिटिव, ग्राम नेगेटिव क्या होते हैं, बैक्टीरिया की स्ट्रक्चर के बारे में दे रखा है, दोनों में अंतर करके जाना है, ठीक है, अंतर करके जाना है यहाँ पर, ठीक है। और डायग्राम कवक और जीवाणु का अच्छे से याद करके जाना, किसी न किसी रोग का जरूर पूछेगा, हो सकता है वो वायरस का पूछ ले, क्योंकि कवक का पूछ लिया उसने तो जीवाणु का पूछ लिया उसने, इस बार हो सकता है वो किसका पूछ ले बेटा, तो वायरस का पूछ ले, तो तीनों ही पढ़ के जाइएगा आप, ठीक है। नेक्स्ट बात करें अपन कि जीवाणु की संरचना, बिल्कुल एक संरचना जरूर पूछेगा, और किसी के लक्षण भी पूछ सकता है, कवक के पूछ सकता है, जीवाणु के पूछ सकता है, और आपके वायरस के पूछ सकता है, ठीक है। इसमें से वैसे पूछे गए हैं क्वेश्चन लास्ट बार में, फिर भी इसको पढ़ के जाएगा। और आर्की बैक्टीरिया, आद्य जीवाणु के बारे में, आर्की बैक्टीरिया के बारे में पढ़ के जाना, क्योंकि ये इस बार अच्छा सा आने की संभावना है इसमें से। रोग कारकों के आधार पर जो कॉजल फैक्टर्स हैं उसके अकॉर्डिंग प्लांट की डिजीज को कैसे क्लासीफाई करेंगे अपन, तो उसमें अपन अलग अलग प्रकार से करते हैं, जीवित कारक, मध्य जीवित कारक और अजीवित कारक। जीवित कारक, जीवित, मध्य जीवित और अजीवित। जीवित के अंदर आपको मैंने पढ़ाया था कवक के द्वारा, जीवाणु के द्वारा कौन कौन से रोग होते हैं, तो उनके एक एक नाम आपको लिखने पड़ेंगे, ठीक है बेटा। तो ये चैप्टर नंबर पाँच जो है इस प्रकार से अपन करेंगे। फिर बात करते हैं अपन चैप्टर पाँच के बाद में चैप्टर नंबर छः की बात करते हैं कि छः में इसमें से बड़े में क्वेश्चन बनने की कोई संभावना रहेगी। बड़े क्वेश्चन जो आपके चार चार नंबर के आने वाले हैं उस रोगों में आपको मैं बता दूं। नंबर वन, बड़े से पहले अपन छोटे को देख लेते हैं। अर्गोटिज्म किसे कहते हैं, है ना, ये बाजरे के अर्गट रोग से संबंधित बेटा, जो कि क्लेविसेप्स फ्यूजिफॉर्मिस नाम की कवक से यह रोग होता है। अगर इसकी जो कवक है क्लेविसेप्स फ्यूजिफॉर्मिस, वो अपने कवक जाल से कुछ पदार्थ निकालती हैं जिसको अपन अर्गोटीन कहते हैं। उस अर्गोटीन वाले पदार्थ को कुछ अगर कोई मानव खा लें, कोई पशु खा लें, तो उसके अंदर जो रोग पैदा होता है उस रोग को अपन क्या कहते हैं, अर्गोटिज्म कहते हैं। नेक्स्ट है, बाजरे में अर्गट या चेपा रोग के रोगजनक का नाम लिखना है, इसके लक्षण को लिखना है और रासायनिक प्रबंधन को समझाना है। मैं वापस से बोल रहा हूं, एक तो चैप्टर छः, चैप्टर सात, चैप्टर आठ और चैप्टर नौ, इसमें से बड़े क्वेश्चन में हंड्रेड और वन परसेंट क्वेश्चन आपके बनेंगे बनेंगे, ठीक है। इसमें से एक आपके बाजरे के जो दोनों रोग हैं, अर्गट और मर्दों में ला सकता डाउनी मिल्ड्यू, इसको पढ़ के जाना। मूंगफली का टिक्का बहुत इंपॉर्टेंट, मूंगफली का टिक्का मैं मैं इन सब चार चैप्टर को साथ में लेके चल रहा हूँ। बाजरे का, मूंगफली का टिक्का हो गया, एक आपका हो जाएगा गेहूं की जो तीनों रोलियां हैं, गेहूं की तीनों रोलियां, रस्ट ऑफ डिजीज जिसके अंदर ब्लैक रस्ट हो जाएगी, आपकी येलो रस्ट हो जाएगी, ब्राउन रस्ट हो जाती है वो। एक अपने पास में सिट्रस कैंकर रोग, सिट्रस कैंकर रोग एक नवे चैप्टर के अंदर निकालोगे आप, सब्जियों का जड़ ग्रंथि, रूट नोट डिजीज, सब्जियों का जड़ ग्रंथि, और एक और निकालोगे आप गेहूं का टुंडू रोग, टुंडू डिजीज ऑफ वीट, ठीक है। तो ये रोग जो हैं इनको अच्छे से आप पढ़ के जरूर जाइएगा। एक सरसों का सफेद रोल, सरसों का सफेद रोल, इनको अच्छे से पढ़ के जाइएगा।
वाइट रस्ट ऑफ मस्टर्ड, ठीक है बेटा। तो ये चैप्टर छः, सात, आठ और नौ के बड़े बड़े क्वेश्चन अपन देखें। अब चलते हैं छोटे क्वेश्चंस की ओर। छोटे क्वेश्चन को मैं बार बार बोल रहा हूँ, पीछे वाले चैप्टर, चैप्टर के पीछे जो क्वेश्चंस हैं, MCQ question, multiple choice question और वन लाइनर क्वेश्चन, इनको आप बहुत तरीके से पढ़ के जाइएगा, आपके लगभग आधा काम ये क्वेश्चन कर लेंगे आपका, ठीक है। गेहूं का पीला रोली, ठीक है, उसके विस्तार से समझाना है, लक्षण समझाना है, प्रबंधन को समझाना है। नेक्स्ट, सरसों का सफेद रोली मैंने बताया था अभी आपको, ठीक है। नींबू का कैंकर रोग के लक्षण मैंने बताए थे अभी आपको। ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रोग है जिसके बारे में अपन डिस्कस कर रहे हैं। गेहूं की फसल के मोलिया रोग के बारे में, मोलिया रोग हो गया, सब्जियों का जड़ ग्रंथि हो जाएगा, इनके बारे में। चैप्टर नौ की बात करूं मैं तो चैप्टर नौ आपके लिए बहुत ही कारगर है, ध्यान में रखना। चैप्टर नौ में क्या क्या बन सकते हैं बेटा, इस चैप्टर के पीछे गोंगे के बारे में दे रखा है, गोंगा जिसको अपन स्नेल कह रहे हैं, एक स्लग के बारे में दे रखा है, स्लग। इन दोनों को अच्छे से याद करके जाना। इसमें से दो नंबर तीन नंबर के क्वेश्चन दोनों बहुत छोटे छोटे हैं। इसका वर्गीकरण पूछेगा, मान लो पूछ किया कि भैया गोंगे का वर्गीकरण लिखो और इसके लक्षण लिखो, कोई छह लक्षण लिखो, तो गोंगे का वर्गीकरण, इसकी ये मोलस्का से संबंधित है, इसका साइंटिफिक नेम ये है, इसका वंश ये है, इसकी जाति ये है, और इसके बाद में इसका वर्गीकरण, ठीक है। उस लक्षण कि भैया कैसे दिखता है, इसके प्रावार होते हैं, इसके भुजांग होते हैं, ठीक है, और ये काली मिट्टी में सबसे ज़्यादा आक्रमण करता है। तो ये सब कुछ बेसिक बेसिक इसके बारे में पढ़ के जाना बेटा। और नवे चैप्टर के अंदर एक सूत्रकृमि का नामांकित चित्र, निमेटोड का आपको डायग्राम अच्छे से पढ़ के जाना है, ठीक है। उसके लक्षण कि भैया सूत्रकृमि कैसे दिखता है, डायग्राम के बारे में, डायग्राम के साथ में उसके लक्षण भी देखने जाना है बेटा। और साथ में जब सूत्रकृमि या निमेटोड जब प्लांट के ऊपर अटैक करता है तो प्लांट में क्या लक्षण पैदा होते हैं, ठीक है, कि वो पीले रंग में पड़ जाएगा, कैसे अटैक करता है निमेटोड, उसके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। तो ये नवा चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक चैप्टर आपके छः से आठ नंबर गिर जाएगा। अगर मान लो किसी बच्चे ने पूरे साल भर भी पढ़ाई नहीं करी कि सर मैं तो क्या करूँ, लास्ट के दो तीन दिन रह गए, मुझे कुछ ऐसे चैप्टर बता दो जिसको मैं याद करके चला जाऊँ और मेरा काम बन जाए, तो बेटा एक तो चैप्टर नंबर वन, चैप्टर दो, चैप्टर नौ, ठीक है। अगर कोई तीन चैप्टर भी अच्छे से पढ़ लेता है ना चौदह चैप्टर में से, तो भी उसका बेड़ा पार है, आराम से उसको कोई दिक्कत नहीं। तीन चैप्टर को अच्छे से याद करके चला जाए तो भी आराम से उसका बेड़ा पार हो जाएगा चौदह चैप्टर में से, ठीक है बेटा। हाँ ठीक है। सूत्रकृमि संरचना के बारे में मैंने बताया था, था नामांकित चित्र, और ये कैसे आ, कोई तीन नाम आपको लिखने हैं, पादप परजीवी, कोई तीन नाम अपन लिख सकते हैं सूत्रकृमि के, जैसे एंगुलर ट्रिटिसाई हो गया, ठीक है। अपने पास में टूंटू डिजीज के हो जाएंगी, मोले डिजीज हेडोटेरा एवेन्यू हो जाएगा, मेलोइडोगाइनी स्पीसीज हो जाएगा। तो इस प्रकार से अपन लक्षण देख सकते हैं। इसके बारे में मैंने अभी डिस्कस किया था सब्जियों के जड़ ग्रंथि रोग का रासायनिक प्रबंधन। मैं वापस बोल रहा हूँ, प्रबंधन पूछेगा किसी न किसी का, या तो कीट का प्रबंधन पूछे या किसी रोग का प्रबंधन पूछे। अगर आपको अच्छे से याद आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आ रहा तो भी घबराने की आवश्यकता नहीं है। आपको बेसिक करेक्टर लिख के आ जाना है। क्या खेतों में खरपतवारों को जला देना चाहिए, फसल की अगेती बुआई करनी चाहिए, फसल चक्रण अपनाना चाहिए, ठीक है, और अपने पास में ग्रीष्मकालीन घेरे जुताई करनी चाहिए, कवकनाशी जैसे मैंकोजेब, मेटालेक्सिल, ट्राइकोडर्मा से बीजोपचार करना चाहिए, ठीक है। ये कुछ बेसिक करेक्टर भी आप लिख के आओगे ना बेटा तो भी आपको आराम से नंबर मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। चैप्टर नंबर दस केंचुआ वाला बहुत सिंपल चैप्टर है, आराम से इसको पढ़ सकते हो, कर सकते हो। केंचुए में बड़े क्वेश्चन में भी बनने की संभावना रहती है यहाँ पर। एक तो केंचुए का पाचन तंत्र पढ़ के जाना बेटा, और केंचुए की जो बाह्य आकारिकी है, एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी, जो एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी पूछेगा विद डायग्राम पूछेगा, ये भी देख लेना, डायग्राम बना के लेके आ, इसमें बनाना है अपने को, एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी पढ़ना, इसका डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ के जाना। ये पूछेगा आपसे कि भैया क्लाइटेलम, ये क्लाइटेलम या जो होती है इसकी परिणिका होती है वो कौन से भाग में होती है, चौदह पंद्रह सोलह, ठीक है, इस भाग में होती है। ये क्या काम करती है, कोकून का निर्माण करती है, एक कोकून से कितने केंचुए केंचुए बनते हैं, ये सब आपको मैंने पढ़ा रखा है, इसको आप अच्छे से देखकर जाना है। और हो सकता है आपको अंतर पूछ ले कि भैया क्या नाम, केंचुए में कैसे जनन कैसे होता है। अब केंचुआ भले ही एक, भले ही उसके अंदर नर और मादा दोनों ही पाए जाते हैं सिस्टम, किंतु इन दोनों के अंदर क्या होता है, दो केंचुए आपस में मैथुन क्रिया करते हैं, ठीक बात है। तो इसमें लैंगिक जनन होता है, अलैंगिक जनन नहीं होता है केंचुए के अंदर, ये बात ध्यान में रखना, ठीक है। पाचन तंत्र का नामक चीज अभी देख ही लिया था अपन ने। फिर बात करते हैं चैप्टर नंबर ग्यारह टिड्डे के बारे में। देखो चैप्टर ग्यारह और बारह इनसे क्वेश्चन ठीक ठाक ही बनेंगे, ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करवाएगा वो आपसे, छोटे छोटे क्वेश्चन बनने की संभावना ज़्यादा है। जैसे टिड्डे का साइंटिफिक क्या पूछ पूछ लिया आपसे, वैज्ञानिक नाम पूछ लिया, टिड्डा अपने अंडे कहाँ देता है, ठीक है, ये पूछ लिया। टिड्डे के मुखांगों के नाम पूछ लेगा आपसे, उसके जो माउथ पार्ट्स है उसके नाम पूछ लेगा। मैं छोटे क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ, है ना, उसके माउथ पार्ट के नाम पूछ लेगा। टिड्डे के अंदर किस प्रकार के मुखांग पाए जाते हैं, देखो बेटा किस प्रकार के मुखांग आपके सिलेबस में दो या तीन दे रखे हैं। एक तो एक तो दे रखा टिड्डे के बारे में, एक अपन पढ़ेंगे चैप्टर नंबर तेरह के अंदर पिसू जो फ्लिया है, फ्लिया के मुखांग कैसे होते हैं, ठीक है, उसके बारे में ये तो किस प्रकार के मुखांग मिलते हैं। इस टिड्डे का जीवन चक्र पूछ सकता है, अंडा, लार्वा, प्यूपा, अंडा, उसमें शिशु और वयस्क, ये तीनों होते हैं। और टिड्डे का Agriculture में क्या इंपॉर्टेंस है वो पूछ सकता है आपसे, ठीक है, जीवन चक्र के बारे में ये देखिए।
आगे बात करते हैं अपन नेक्स्ट चैप्टर नंबर बारह। मैं वापस कह रहा हूँ क्वेश्चन बनने की संभावना थोड़ा कम है क्योंकि सिंपल चैप्टर होते हैं और बड़े क्वेश्चन इनमें से बनते नहीं, छोटे क्वेश्चन ही बनेंगे। जैसे मान लो मधुमक्खी का जीवन चक्र संक्षिप्त में पूछ लिया आपसे, मधुमक्खी का एग्रीकल्चर में क्या इंपॉर्टेंस है, कृत्रिम मधुमक्खी पालन कैसे करते हैं, मधुमक्खियों की जातियों के बारे में पूछ सकता है, एपीकल्चर किसे कहते हैं, एपीकल्चर के लिए कौन सी जातियां उपयोग में आती है। तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है जो हर कोई कर सकता है आराम से, कोई इतना बड़ा हेडेक नहीं है। नेक्स्ट चैप्टर नंबर तेरह को थोड़ा सा समझ लीजिएगा। एस्केरिस में नर और मादा एस्केरिस में अंतर पूछ लेगा आपसे। एस्केरिस का हो सकता है जीवन चक्र भी पूछ ले, इसको भी आप पढ़ के जाइएगा। पिस्सू की बाह्य संरचना कैसे होती है, थोड़ा सा अगर पिस्सू का डायग्राम थोड़ा सा टिपिकल है, बना पाओ तो बहुत अच्छी बात है, फिर बना लेना और तीन चार अंग उसमें लिख लेना। और आर्थिक महत्व, पिस्सू आपको पता है चूहों के अंदर जो रेबीज, चूहों के अंदर जो प्लेग रोग होता है, जो काले चूहे होते हैं रेटस रेटस, उनसे उनके लिए वाहक का काम करता है ये, ठीक है। और पिस्सू की बाह्य संरचना पढ़ के जाना। जोंक की संरचना देख लेना बेटा, तैंतीस खंड होते हैं, ठीक है, और इसके सकर्स होते हैं, ठीक है। आहार नाल का जोंक की संरचना के बारे में पढ़ लेना। और यहाँ पर एक लीच थेरेपी मिलती है, जोंक चिकित्सा जिसको अपन कहते हैं, जोंक चिकित्सा लीच थेरेपी, इसके बारे में पढ़ के जाना। क्वेश्चन आएगा कि लीच थेरेपी के लिए कौन सी जोंक काम में लेते हैं, है ना, हिरोडो मेडिसिन काम में लेते हैं, तो ये थोड़ा सा पढ़ के जाना बेटा। लीवर फ्लूक की बाह्य संरचना के बारे में देख लेना, इसका डायग्राम देख के जाना लीवर फ्लूक का। लीवर फ्लूक की जो लार्वा अवस्था है बेटा, सर्केरिया मेटासर्केरिया, इसको थोड़ा सा देख के जाना। लार्वा अवस्था कैसी होती है, जीवन कैसे बिताता है वो, लीवर फ्लूक के द्वारा कौन सा रोग होता है भेड़ों के अंदर, सीप के अंदर कौन सा रोग होता है, एस्केरिस के अंदर जो एस्केरियासिस होता है उसके क्या लक्षण है, थोड़ा ये थोड़ा देख के जाना, ठीक है बेटा। तो ये बात करी। लास्ट चैप्टर अपने पास बचता है फोर्टीन चैप्टर, इसमें से किसी एक मछली का डायग्राम आपसे पूछ लेगा, रोहू का पूछे, कतला का पूछे, किसी का भी पूछे, तो मछली का डायग्राम आप सिंपल बना ही सकते हो, ठीक है। और अगर आपको पर्टिकुलर याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आते तो किसी का भी डायग्राम एक बना के और उसके अंगों के नाम बारे में नाम लिख सकते हो। और एकल और मिश्रित पालन में अंतर आपको स्पष्ट करना है, ठीक है। एकल पालन, मिश्रित, मिक्स्ड कल्चर, पॉलीकल्चर, मोनोकल्चर क्या होता है उसके बारे में, और साथ में जो घनत्व के आधार पर, डेंसिटी के आधार पर भी अपन मछली पालन को अलग करते हैं, उसके आधार पर भी उसको आप पढ़ के जाना। राजस्थान के अंदर मछली पालन की क्या संभावना है, और उसके अंदर एक एक नंबर के क्वेश्चन, जैसे कि मत्स्य पालन विभाग की स्थापना कब हुई, उन्नीस सौ बयासी के अंदर हुई, ठीक है। राजसंघ है ना, राजसंघ क्या है, इसकी स्थापना कब हुई राजसंघ की, है ना। जो, जो दक्षिण जिले हैं राजस्थान के, जिसमें आपके बांसवाड़ा, कोटा, चित्तौड़, ये जिले आते हैं, जहां पर राजस्थान सरकार कुछ योजना चला रही है, उसको राजसंघ नाम देते हैं अपन। मत्स्य पालन विभाग उन्नीस सौ बयासी को स्थापित हुआ। मछली पालन, मछली में कौन सा तेल जो अपने जो तेल मिलता है यकृत लिवर, उसमें कौन सा विटामिन होता है? तो विटामिन ए सबसे ज़्यादा होता है। और मछली पालन की जो क्रांति है उस क्रांति को क्या नाम देते हैं? नीली क्रांति कहते हैं, ठीक है, ब्लू रिवोल्यूशन कहते हैं बेटा, ठीक है। तो ये सब कुछ क्वेश्चन जो है यहाँ पर बनने की संभावना रहती है, ठीक है। और ठीक है, मछली पालन जैसे चार या पाँच नंबर का चैप्टर आता है ये, ठीक है, तो इसको भी अच्छे से पढ़ के जाना। ये एक चैप्टर भी, ये भी ईजी चैप्टर है, इसको भी आप अच्छे से याद कर सकते हो, ठीक है। तो ये बड़े बड़े मोटे मोटे क्वेश्चन जो आपको मैंने समझाए हैं, और छोटे क्वेश्चन क्या बन सकते हैं वो भी आपको मैंने आपको बता दिया है। बार बार बच्चे घबराने से सौ टाइप क्वेश्चन क्या बनेंगे, सौ टाइप क्या बनेंगे, तो सौ टाइप का बेटा मैंने आपको एक ही बता रखा है। जो पार्ट के पीछे क्वेश्चन दे रखे हैं एमसीक्यू, उनको अच्छे से पढ़ के जाओ। सिंगल वन लाइन में क्वेश्चन है उनको अच्छे से पढ़ के जाओ, आपका काम आसानी से हो जाएगा, ठीक है। हार्ड नहीं आएगा, अगर जिसकी तैयारी बहुत अच्छी है तो उसको ये बिल्कुल हार्ड नहीं लगने वाला है। जिसने बार बार रिविजन किया है और जो यहाँ पर एनसी पे पढ़े हुए बच्चे हैं उनको बार बार रिविजन करवाया है तो उनको कोई तकलीफ नहीं आने वाली है, ठीक है बेटा। और साथ में जो बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं इस कोचिंग से माध्यम से, तो जेट का जो बैच है, क्रैश कोर्स का बैच सात अप्रैल से शुरू हो रहा है। तो जो बच्चे अपना करियर आगे बनाना चाहते हैं और इसी साल जेट क्रैक करना चाह रहे हैं, जेट का फॉर्म भर लिया होगा आप लोगों ने बेटा, नहीं भरा हो तो आज लास्ट डेट है भरने की, पाँच सौ रुपये अलग से देखें आप फॉर्म भर सकते हो। आज लास्ट डेट है, भर लेना बेटा। और सात तारीख छः तारीख को आपका जैसे पेपर होता है, ऐसा नहीं कि आराम करें अब एग्ज़ाम हुआ आराम करते हैं, ऐसा ऐसा नहीं है। यहाँ पर आप आएँ, क्रैश कोर्स करें, एक महीने का सवा महीने का क्रैश कोर्स होगा बेटा। चौदह मई को आपका एग्जाम है और हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे कि आपका सिलेक्शन इसी बार क्रैश कोर्स में हो जाए, ठीक है बेटा। इसी संभावना के साथ में और कुछ भी आपको डाउट है तो आप जो नंबर चल रहे हैं इस कोचिंग के, जो अपने पास में लाइन चल रही है नीचे, उस नंबर पर आप कॉल करके जो भी डाउट हैं वो आप पूछ सकते हैं। कुछ भी आगे सर क्या होगा, क्रैश कोर्स कैसे होता है, जेट में क्या होता है, जो भी आपके क्वेश्चन चल रहे हैं बेटा, इस क्वेश्चन इस नंबर पर कॉल करके आप पूछ सकते हैं, ठीक है बेटा। ऑल द बेस्ट सभी को, आराम से पेपर करके आएगा अच्छे से, सभी को राधे राधे।